IPL 2024 में RAJASTHAN ROYALS की टीम ने जीत की हैट्रिक लगा दी है और अपने आखिरी गेम में इन्होंने mi की टीम को काफ़ी बढ़िया तरीके से हराया था। और ऐसे में इस मैच के बाद अब RAJASTHAN ROYALS की टीम की तरफ से कुछ बढ़िया अपडेट्स आ रही है, क्या कुछ खबरें आ रही है, क्या कुछ अच्छी न्यूज़ आ रही है, इन सब के बारे में आज की वीडियो में फुल डिस्कस करेंगे। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी आप सभी IPL फैंस के लिए, RAJASTHAN ROYALS फैंस के लिए, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करें हम सबसे पहली बड़ी अपडेट के बारे में। तो ये अपडेट है RAJASTHAN ROYALS की टीम के लिए टॉप परफॉर्मर को लेकर जो लास्ट मैच से आए हैं। rr की टीम के लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि जो लास्ट मैच हुआ उसमें काफ़ी बढ़िया बढ़िया rr की टीम की तरफ से कुछ खिलाड़ी की पहुंच आई। उसमें सबसे पहले खिलाड़ी की बात करें तो वहां पर नाम आता है Trentt boult का। जी हाँ दोस्तों, Trentt boult ने बहुत ही तगड़ी इस मैच में गेंदबाजी करी। स्टार्टिंग के ओवर से ही इन्होंने rr की टीम के जेब में ये मैच डाल दिया था। बहुत ही तगड़ा इन्होंने स्पेल डाला था। Trentt boult की बात करें तो चार ओवर डाले इन्होंने, बाईस रन दिए और तीन विकेट लिए और तीन बहुत ही बड़े विकेट लिए, जहां पर रोहित शर्मा को इन्होंने गोल्डन डक पर आउट किया, नमन धीर को इन्होंने गोल्डन डक पर आउट किया, वहीं पर डिवॉल्ट ब्रेविस को भी इन्होंने गोल्डन डक पर आउट किया था। और Trentt boult का खौफ बहुत ही तगड़ा देखने लायक। इस मैच में ये प्लेयर ऑफ द मैच भी बने क्योंकि बहुत ही तगड़े इन्होंने स्पेल डाल दी थी और वहीं से इन्होंने दोस्तों rr की टीम के लिए एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज दिला दिया था स्टार्टिंग के ओवर्स में ही। rr की टीम के और भी दूसरे गेंदबाजों ने भी बढ़िया पहुंच दी, जहां पर नाम आता है Yuzi chahal का। चहल बहुत ही बढ़िया इस मैच में गेंदबाजी करते हुए नजर आए, जहां पर इन्होंने चार ओवर डाले, मात्र ग्यारह रन दिए और तीन विकेट लिए। जो चहल जो rr की टीम के लिए लगातार अच्छा पहुंच देते हैं वो एक और बार फिर से हमें देखा। और वानखेड़े के स्टेडियम पे इन्होंने तीन विकेट निकाले, बहुत ही अच्छी इन्होंने गेंदबाजी करते हुए ये नजर आए। चहल की बात करें तो बहुत ही अच्छी इन्होंने पिछले तीन IPL सीजन से rr की टीम के लिए पहुंच दी है और इस सीजन भी इन्होंने काफ़ी बढ़िया स्टार्ट करा। तो rr की टीम के लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि rr की टीम की जो पूरी बॉलिंग यूनिट है वो कहीं ना कहीं बहुत ही बढ़िया फॉर्म में दिखाई दे रही है। Yuzi chahal, Trentt boult के अलावा और भी गेंदबाजों की बात करें तो नांद्रे बर्गर ने भी इस मैच में बढ़िया गेंदबाजी करी। नांद्रे बर्गर का प्लेइंग इलेवन में खेलना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नांद्रे बर्गर की बात करें तो चार ओवर में बत्तीस रन दिए और दो विकेट लिए। रन थोड़े पड़ गए थे लेकिन अच्छा स्पेल इन्होंने स्टार्टिंग में डाला था और अच्छी गेंदबाजी इन्होंने बहुत ही बहुत ही तगड़ा डाला था ईशान किशन को। तो नांद्रे बर्गर भी बढ़िया यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं, लय में दिख रहे हैं। आवेश खान की बात करें तो आवेश खान तो लॉर्ड है भाई, ये तो बढ़िया पहुंच दे ही रहे RAJASTHAN ROYALS की टीम के लिए। आवेश खान की बात करें तो इन्होंने दोस्तों चार ओवर में तीस रन दिए, एक विकेट निकाला। तो ओवरऑल rr की पूरी बॉलिंग यूनिट बढ़िया फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। संदीप शर्मा इस मैच में नहीं खेले थे लेकिन ओवरऑल पांच बॉलर के साथ rr की टीम गई और बहुत ही अच्छी इन्होंने rr की टीम के गेंदबाजों ने पहुंच दी।
ये तो थी।
गेंदबाजों की बात। अब दोस्तों बात करें हम बल्लेबाजों के बारे में तो Riyan parag ने इस मैच में फिर से पहुंच दिए। Riyan parag काफ़ी कंसिस्टेंसी दिखा रहे हैं, काफ़ी अच्छी इन्होंने एक और बार फिफ्टी लगाई है, नॉट आउट रहे और rr की टीम को मैच जीता। इस बार भी दोस्तों काफ़ी जल्दी तीन विकेट गिर गए थे और लग रहा था कि थोड़ा माहौल बन रहा है, मैच यहाँ पर बन रहा है, लेकिन Riyan parag ने काफ़ी मैच्योर लिए इनिंग्स के लिए स्टार्टिंग में। यहाँ पर कोई यहाँ पर इन्होंने जल्दबाजी करने की कोशिश नहीं करी, अच्छे से खेल रहे थे, डिफेंस कर रहे थे, बढ़िया यहाँ पर जो गेंदें मिल रही थी उनको चौका मार रहे थे और बहुत ही अच्छी इन्होंने फिफ्टी बनाए, फिफ्टी फोर रन बनाए थर्टी नाइन बॉल में, जिसमें इन्होंने पाँच चौके मारे और तीन छक्के मारे और छक्के बहुत ही तगड़े मारे थे। अच्छी खासी इनके पास हिटिंग एबिलिटी है और ये दिखा रहे हैं कि ये क्यों इतने सालों से RAJASTHAN ROYALS की टीम इनको बैक कर रही थी, फाइनली बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और बहुत ही अच्छी खबर है rr की टीम के लिए कि जो rr की टीम का मिडल ऑर्डर है और Riyan parag है वो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों बात करें हम RAJASTHAN ROYALS की टीम के लिए कुछ कंसर्न्स की, जो ये हमारी दूसरी अपडेट है वो है दोस्तों RAJASTHAN ROYALS की टीम का टॉप ऑर्डर। rr की टीम का टॉप ऑर्डर अभी तक तीन मैचेस हुए हैं और तीनों ही मैचेस में फेल होता हुआ नजर आया है। जॉस बटलर फॉर्म में नहीं दिखाई दे रहे, लग रहा था कि इस मैच में फॉर्म में आ सकते हैं लेकिन बिल्कुल भी वो लय में दिख ही नहीं रहे, मात्र तेरह रन बनाए। वहीं पर बात करें हम यशस्वी जायसवाल की, तो यशस्वी जायसवाल से भी फॉर्म यहाँ पर थोड़ी दूर नजर आ रही है क्योंकि यशस्वी जायसवाल भी उतने खास लय में दिख ही नहीं। यशस्वी जायसवाल की बात करें तो छह गेंदों में दस रन बनाकर आउट हो गए थे और rr की टीम के लिए ये बहुत ही बड़ा कंसर्न बन रहा है कि उनका टॉप ऑर्डर नहीं चल पा रहा, ऊपर से संजू सैमसन भी नहीं चल पा रहे। संजू सैमसन की बात करें तो दस गेंदों में बारह रन बनाए, तीन चौके लगाए और वो आउट हो गए। RAJASTHAN ROYALS की टीम के लिए ये कहीं ना कहीं कमी नजर आती हुई दिख रही है, जो rr की टीम की सबसे बड़ी ताकत मानी जा रही थी IPL 2024 के शुरू होने से पहले, वही दोस्तों rr की टीम के लिए एक बहुत ही बड़ा कंसर्न बन गया, जहां पर RAJASTHAN ROYALS की टीम के जो ओपनर है यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर, दोनों ही खिलाड़ी फॉर्म में नहीं और संजू सैमसन की भी इनकंसिस्टेंसी दिखाई दे रही है। तो ये rr की टीम के लिए बहुत ही बड़ा कंसर्न है। कैसे ना कैसे RAJASTHAN ROYALS की टीम के टॉप ऑर्डर को यहाँ पर चलना ही पड़ेगा, क्योंकि हर बार Riyan parag नहीं बचा सकते हैं, क्योंकि अभी तक तीन मैचेस में हुआ है और तीनों ही मैचेस में एक मैच में संजू सैमसन चल रहे थे, बाकी के तीनों ही मैचेस में Riyan parag ने ही यहाँ पर बैटिंग बचाई rr की टीम की। तो rr की टीम को ये कहीं ना कहीं कंसर्न अपना दूर करना पड़ेगा। तीसरी अपडेट की बात करें, ये अच्छी अपडेट है RAJASTHAN ROYALS की टीम के पॉइंट्स टेबल को लेकर, जहां पर rr की टीम ने तीन मैचेस के लिए तीनों ही जीत चुके हैं, पॉइंट्स टेबल पर नंबर वन पर है और rr की टीम का जो नेट रन रेट है वो काफ़ी बढ़िया हो चुका है, वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव यानी कि RAJASTHAN ROYALS की टीम का ये नेट रन रेट है, पॉजिटिव में नेट रन रेट है। और ये rr की टीम के लिए काफ़ी बढ़िया है कि rr की टीम बढ़िया जीत रही है और नेट रन रेट भी बढ़िया हो चुका है। rr की टीम को यही मोमेंटम कैरी करना पड़ेगा और, और भी अच्छा खेलना पड़ेगा। RAJASTHAN ROYALS की टीम के पास टीम अच्छी है, अच्छा खेल रही है। rr की टीम के और भी खिलाड़ी जैसे जैसे फॉर्म में आएंगे और भी ये बढ़िया टीम परफॉर्मेंस देने लगेगी। आपकी क्या राय है, आपको इस मैच में किस खिलाड़ी की बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस लगी है वो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर से लाइक शेयर एंड चैनल पर नए हो, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना।